बिहार के अर्वल जिले में आया मौसम अजब गजब शादियों का हाली ही में इस जिले के सदर अस्पताल के अमर्जेंसी वाड में प्रेमी जोडे की शादी की चर्चा पर अभी विराम लगा भी नहीं के एक बार फिर इंटरमीडियट के नकलची छातर ने अपनी प्रेमी का से शादी रच ली है जो लोगों के बीच चर्चा का विशय बना हुआ है दरसल युवक इंटवा हाई स्कूल परिक्षा सेंटर पर चंद पैसे के लालच में किसी दूसरे के बदले इंटर की परिक्षा दे रहा था लेकिन चेकिंग के दोरान वो पकड़ा गया वहाँ से किसी तरह भाग कर युवक अपनी गल्फ्रेंड से मिलने उसके ननी हाल पहुचा जिसकी भनक परिवार वालों को लग गई फिर क्या था परिजनों ने दोनों की शादी करवा दी हुचा लगां अरिकेट चांसाला कांती ये लाद मदावा था प्रिए मान अखतीए तालसीता ना धारे नाए नानो तामधी के आसाना रिखी के दूआता नानो तामधी के आसाना रिखी के दूआता रामधी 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 के दूआता रामधी के आसाना लड़का शादी को तया नहीं था इसको लेकर घंटो हाई वोल्टेश रामा चला परिवार वालों के दवाब क्याके लड़के को जुकना पड़ा और दोनों प्रेमी जोड़े की शादी करा दी गई जानकारी के मताबिक कुर्था था नशेत्र के जय भीगा निवासी रंजीत कुमार और जहानाबाद जिले की देवनंदन भीगा गाउन निवासी पुनिता कुमारी दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे इनका अफेयर दो साल से जल रहा था परिजनों से छिप छिपा कर दोनों मिलते थे इसी दर में शनिवार को प्रेमी रंजीत इंटरमेडियाट का एक्जाम फरजी परिक्षारती बनकर इटवा हाई स्कूल में दे रहा था लेकिन परिक्षा के तीसरे दिन सेंटर में कुछ फरजी परिक्षारती पकड़े गए थे जिसके डर से वो एक्साम सेंटर से भाग निकला और पुलिस को धक्का मार कर वो अपनी गल्फ्रेंट से मिलने उसके ननीहाल पहुँच गया जहां दोनों की शादी करा दी गई पंजाब केसरी टीवी के लिए अरवल से विश्वनात प्रताप की रिपोर्ट